हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज 30 अगस्त 2020 है और 30 अगस्त 2020 से जो भी महत्वपूर्ण खबर है प्रतियोगी परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो लेकर के मैं आपके समक्ष आ चुका हूं। डेली सुबह आपको ऐसी खबरों का जो है कलेक्शन मिलता है Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम पर, माध्यम से, जो आपके परीक्षाओं के भी दृष्टिकोण से देखा जाए या फिर आपके रिजल्ट के दृष्टिकोण से देखा जाए या फिर अन्य भर्ती विज्ञापन के समय देखा जाए, वो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण होता है। तो आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे वन बाई वन हर चीज़ के बारे में। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, थंबनेल को एडिट किया होगा, आरक्षण के भवन में फंसी भर्ती, यूपी पुलिस भर्ती नोटिस, दरोगा भर्ती दो हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से, अनलॉक चार यानी गृह मंत्रालय ने गाइड गाइडलाइन इसमें जारी कर दिया है। उत्तर प्रदेश पंचायत चुनाव एक ऐतिहासिक परिवर्तन करने जा रही है योगी आदित्यनाथ सरकार। पूरी खबर वन बाई वन ली जाएगी, हर खबर पर नज़र डाली जाएगी, लेकिन उससे पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लें, ताकि प्रत्येक महत्वपूर्ण खबर, चाहे जो यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में हो, यूपीपीएससी के बारे में हो, RRB NTPC के बारे में हो, या फिर आपके उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के बारे में हो, या फिर RRB NTPC के बारे में हो, सभी महत्वपूर्ण खबरें आपको एक साथ मिल सकेंगी Rahul WiFi चैनल के माध्यम से। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं कि आरक्षण के भौर में कौन सी भर्ती फंस गई है। खबर यहाँ से आप देख सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर निदेशालय और आयोग के बीच लटका है मामला। प्रयागराज से खबर है, आरक्षण के भौर में फंस गई है भर्ती। अधिकारियों की अदूरदर्शिता का खामियाजा युवाओं को भुगतना पड़ रहा है। भर्ती निकलने की आस में बैठे प्रतियोगियों का इंतजार बढ़ता जा रहा है, वहीं अधिकारी किसी न किसी बहाने से भर्ती लटकाए पड़े हुए हैं। कुछ ऐसा ही चल रहा है असिस्टेंट प्रोफेसर पद की भर्ती में। कई साल इंतजार करने के बाद भर्ती का अधियाचन बिना सारी प्रक्रिया के पूरी किया जा जारी कर दिया गया और अधियाचन में क्षेत्रीय आरक्षण न लगाने के कारण प्रक्रिया भी लटकी गई है। फाइल उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग व उच्च शिक्षा निदेशालय के बीच दौड़ रही है और जिम्मेदार उचित कार्रवाई करने से कतरा रहे हैं। प्रदेश में अशासकीय सहायता प्राप्त यानी एडेड डिग्री कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर के पैंतालीस सौ के लगभग पद अभी खाली हैं। खाली पदों को भरने के लिए जून 2019 में विज्ञापन जारी होना था, लेकिन अधिकारियों की सुस्त कार्यप्रणाली के कारण विज्ञापन जारी नहीं हुआ। कुछ माह पहले शासन ने उच्च शिक्षा निदेशालय को उनतालीस पदों उनतालीस सौ पदों का अधियाचन जारी करने की अनुमति दे दी और प्रथम चरण में निदेशालय ने 11 अगस्त को उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के 1303 पदों का अधियाचन भेजा, लेकिन इसमें क्षेत्रीय आरक्षण के तहत महिला, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, आश्रित, दिव्यांग अभ्यर्थियों का कोटा निर्धारित नहीं किया गया है। इससे आयोग ने विज्ञापन जारी नहीं किया है। आयोग ने उच्च शिक्षा निदेशक से आरक्षण निर्धारित करने की गुजारिश की है और उक्त मामले में उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर वंदना शर्मा का कहना है कि आरक्षण किस रूप में लागू करना है उसके बारे में शासन से भी पूछा जाएगा। यानी ये भर्ती प्रक्रिया थोड़ी लेट दिख रही है अब।
शासन जैसी अनुमति देगी उसी के अनुरूप कार्रवाई की जाएगी और बिना शासन की अनुमति के लिए आरक्षण की कोई कार्रवाई अभी नहीं की जाएगी। तो 2016 के बाद ये निकलेगी भर्ती। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग इससे पहले विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर पद की भर्ती निकाली थी और उक्त विज्ञापन के तहत जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि 35 विषयों में एक हज़ार एक सौ पचास पदों पर यह भर्ती निकाली गई थी। तो ये महत्वपूर्ण खबर थी कि अभी असिस्टेंट प्रोफेसर जो एडेड शासकीय महाविद्यालय में भर्ती होनी थी वो भी लटक पड़ी है, लटक गई है। और अभी इसके सामने क्या कहना है उच्च शिक्षा निदेशक का, डायरेक्टर का, डॉक्टर वंदना शर्मा का, चीज़ें आपके सामने हैं। तो भर्ती ये भी अभी लेट दिख रही है, यानी अब ये कहीं ना कहीं ये मान चलिए सितंबर के लास्ट तक या फिर अक्टूबर में जाती हुई दिख रही है ऑनलाइन आवेदन को लेकर के जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। चलिए अगली खबर के बारे में चर्चा करेंगे, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती नोटिस। जी हाँ, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2018 में महत्वपूर्ण नोटिस जारी कर दिया गया है। खबरें यहाँ से देख लेते हैं। ये कल की नोटिस है 29 अगस्त की, आप देख सकते हैं। मुख्यालय पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश 29 अगस्त 2020, पुलिस आयुक्त लखनऊ और गौतम बुद्ध नगर, समस्त वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक व पुलिस उप अधीक्षक के बारे में विषय क्या है ये भी देख सकते हैं आप। पुलिस आरक्षी और समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती अक्टूबर 2018 के अंतर्गत आरक्षी नागरिक पुलिस के इकतीस हज़ार तीन सौ साठ तथा आरक्षी पीएससी के अठारह हज़ार दो सौ आठ पदों पर भर्ती चयनित अभ्यर्थियों को चिकित्सा परीक्षण, चरित्र सत्यापन, नियुक्ति व रिक्रूट परीक्षण के संबंध में नोटिस है ये। कृपया उपयुक्त विषयक अध्यक्ष उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ के पत्र पीआरबीपी एक दो हज़ार बीस दिनांक बीस तारीख यानी बीस अगस्त का अवलोकन करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा पुलिस आरक्षी एवं समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती अक्टूबर दो हज़ार अठारह के अंतर्गत आरक्षी नागरिक पुलिस पद पर चयनित चौदह हज़ार अभ्यर्थियों के आधारभूत प्रशिक्षण हेतु प्रथम चरण में आरक्षी नागरिक पुलिस की जनपदवार बुकलेट हार्ड कॉपी में चयन का विवरण डीबीपीएसटी फाइल उपलब्ध कराई गई है। इस संबंध में अवगत कराना है कि आरक्षी नागरिक पुलिस पद पर चयनित प्रथम चरण में चयन सूची की वरिष्ठता के आधार पर चौदह हज़ार अभ्यर्थियों के चयन के उपरांत अग्रतर कार्रवाई का कार्यक्रम पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश के अनुमोदन उपरांत निम्नानुसार निर्धारित किया गया है। अब इनका देख सकते हैं कब से है प्रथम चरण का चिकित्सा परीक्षण, है ना, कब से है चिकित्सा परीक्षण जो चरित्र और आपका चरित्र सत्यापन दिनांक सात सितंबर से प्रारंभ है, है ना, सात सितंबर से प्रारंभ है। और जेटीसी दिनांक वो आपका देख सकते हैं छः अक्टूबर से प्रारंभ है। कब से? छः अक्टूबर से प्रारंभ है। आरटीसी का बात कर लें, आधारभूत प्रशिक्षण जो होता है वो आपका तीन नवंबर से प्रारंभ है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, आप देख सकते हैं। निर्देशानुसार अनुरोध है कि अपने अपने जनपदों से पुलिस आरक्षी और समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती अक्टूबर के अंतर्गत आरक्षी नागरिक पुलिस पर चयनित अभ्यर्थियों का डाटा, चयन परिणाम और निर्देश बुकलेट, पेनड्राइव आदि प्राप्त करने हेतु एक विशेष वाहक को दिनांक एक सितंबर 2020 को इस मुख्यालय भेजने हेतु निर्देशित करने का कष्ट करें। उप पुलिस उप महानिरीक्षक कार्मिक संस्थापना उत्तर प्रदेश राकेश शंकर। आप देख सकते हैं कल की एक महत्वपूर्ण नोटिस यानी आपके चिकित्सा परीक्षण को लेकर के महत्वपूर्ण नोटिस जारी कर दिया गया दो अठारह भर्ती के संबंध में। I hope ये खबर बहुत ही अच्छी लगी होगी आप लोगों के लिए। अब चलिए हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती को लेकर के कि उत्तर प्रदेश में दरोगा भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से होंगे। एक तारीख को आपको पता होगा पूरी प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, जो है एजेंसियों के चयन को लेकर के पूरी बिड प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी एक सितंबर को, यानी मंगलवार को, परसों के दिन, है ना। अब महत्वपूर्ण चीज़ ये कि जो है ऑनलाइन आवेदन होगा कब से, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये ऑनलाइन आवेदन अभी, इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिएगा, अभी नहीं होगा, ये पंद्रह सितंबर के बाद ही, यानी सितंबर के प्रथम पक्ष में इस भर्ती का ऑनलाइन आवेदन अभी शुरू नहीं हो पाएगा। तो नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर भारी भरकम कहा जा सकता है और ये भर्ती आई है दरोगा भर्ती उत्तर प्रदेश में, तो ये कहीं ना कहीं अब पंद्रह सितंबर के बाद ही ऑनलाइन आवेदन आपकी कराई जाएगी। लेकिन जो भी हो, अब आप लोगों को ये समझिए जितने भी समय मिलते जा रहे हैं वो आपको लोगों के लिए कहीं ना कहीं एक बहुत ही पॉजिटिव वे में ले जाके ले जा सकते हैं। आपको समय मिलता जा रहा है, आप अपनी पढ़ाई को धार देते चलिएगा, क्योंकि दरोगा भर्ती की बात किया जाए तो ग्रेजुएट लेवल की भर्ती है, आपको पता होगा, और इस भर्ती में सीबीटी एग्जाम्स होंगे और सीबीटी एग्जाम्स जैसा कि आप लोगों को पता होगा कौन सी कंपनी कराएगी, टीसीएस कराएगी। तो आप लोग अपनी तैयारी को बनाए रखिएगा, एक या दो दिन या एक दो महीने में पढ़कर कोई प्रतियोगी परीक्षा का जो है मैं नहीं कह सकता कि जो है पास किया जा सकता है, क्योंकि किसी प्रतियोगी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात किया जाए तो उसे कम से कम चार से छः महीने एक अच्छी तैयारी मांगती है। और निश्चित तौर पर अगर इस बीच चार से छः महीने कोई एक कैंडिडेट बढ़िया से तैयारी करता है तो निश्चित तौर पर एक क्वालिफाई भी होने के पूरे चांसेस उसके रहते हैं। तो आप लोग अपनी तैयारी को बनाए रखिए, अपने फिजिकल को थोड़े बहुत बनाए रखिएगा दरोगा भर्ती को लिए। और एक महत्वपूर्ण चीज़ है आप लोगों के लिए कि ऑनलाइन आवेदन होगा लेकिन पंद्रह सितंबर के बाद ही आपका होने वाला है, है ना। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ से अनलॉक फोर के संबंध में। अनलॉक फोर गृह मंत्रालय ने इसके अंदर गाइडलाइन जारी कर दिया है, तो न्यूज़पेपर में भी आई खबरें, थोड़ी उस पर हम लोग भी चर्चा कर लेते हैं। आप देख सकते हैं पूरी तरीके से अभी कोचिंग संस्थान वगैरह तो नहीं खुल सकते हैं, लेकिन बात किया जाए तो मेट्रो को लेकर के तो सात सितंबर से मेट्रो चल सकती है। शिक्षण संस्थान तीस अगस्त तक, सॉरी तीस सितंबर तक बंद हैं। अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें भी अभी नहीं चलेंगी। गृह मंत्रालय ने जारी किए दिशा निर्देश, एक सितंबर से, सॉरी इक्कीस सितंबर से एक ही छत के नीचे कोई भी आपका आयोजन हो, चाहे वो राजनीतिक हो, धार्मिक हो, सांस्कृतिक हो या फिर खेल कार्यक्रम हो, वहाँ सौ लोगों में सौ लोग उपस्थित हो सकते हैं, लेकिन उनके पास सैनिटाइजर, मास्क, ग्लव्स ये सब चीज़ें होनी चाहिए जो कोविड नाइन्टीन से बचाव के साधन हैं, है ना। अभी भी सिनेमा हॉल जो है वो बंद होंगे, आप यहाँ से देख सकते हैं। सिनेमा और स्विमिंग पूल अभी नहीं खुलेंगे।
राज्य नहीं लगा सकेंगे लॉकडाउन, कंटेनमेंट जोन के बाहर स्थानीय स्तर पर राज्य सरकारें लॉकडाउन नहीं लगा सकेंगी, इसके लिए केंद्र से अनुमति लेनी होगी। आवाजाही पर कोई पाबंदी नहीं, राज्य के अंदर हो या फिर बाहर यात्रा तथा वस्तुओं की आवाजाही पाबंदी नहीं होगी और इसके लिए किसी पूर्व अनुमति या पास की जरूरत भी नहीं होगी। तो ये महत्वपूर्ण चीज़। और महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ जो नौवीं बारहवीं के छात्र हैं कि नौवीं और बारहवीं के छात्र इच्छा से, अपने इच्छा से जा सकेंगे स्कूल। जिन लोगों की इच्छा होगी वो जा कर के अपने टीचरों से मिल सकते हैं, वहाँ उनसे थोड़ी बहुत जानकारी पढ़ाई के बारे में ले भी सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो अनलॉक फोर के संबंध में। आई होप आप लोगों ने न्यूज़पेपर को पढ़ा होगा, सोशल मीडिया पर इसके संबंध में पढ़ा होगा, तो आप लोगों को इसके संबंध में जानकारी भी होनी जरूरी है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं एनटीपीसी एग्जाम को लेकर के कि RRB NTPC का एग्जाम आखिरकार होगा कब, ये महत्वपूर्ण चीज़ है। आपने देखा अभी कुछ दिन पूर्व ही जो है न्यूज़पेपर में इसके संबंध में खबर आई थी कि काफ़ी बात किया जाए तो लाखों में छात्रों की संख्या है। मैं ये बात कर रहा हूँ जो आपके सिर्फ और सिर्फ जो है मध्य क्षेत्र की बात किया जाए तो 27 लाख का भर्ती सवा ला, सवा साल से कर रहे हैं इंतजार ये एनटीपीसी और ग्रुप डी एग्जाम को लेकर के। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं चीज़ें तो पुरानी हो चुकी है, मैं बस आपको याद दिलाने की कोशिश कर रहा था कि अगर बात ये मेरे इलाहाबाद रीजन की खबरें थी, मैं आप यहाँ से आपको ये बताना चाहता हूँ कि अब आपके RRB NTPC के एग्ज़ाम 2020 में नहीं कराए जाएंगे। मैं यहाँ से ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न उठता है कि सभी परीक्षाएं करा ली जा रही हैं, इतनी बड़ी-बड़ी परीक्षाएं करा ली जा रही हैं, प्रवेश परीक्षाएं करा ली जा रही हैं, आखिरकार चाहे वो स्टेट की हो या फिर सेंट्रल की हो, लेकिन RRB NTPC एग्ज़ाम जहां पर सरकार को एक जो, जो है भर्ती करना है जो है उसको लेकर के सरकार कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। और कहीं ना कहीं एक सरकार की ये भी एक लापरवाही कहा जा सकता है, क्योंकि इसके बदले और भी अगर बात किया जाए परीक्षाओं को लेकर के तो सब कुछ बड़े सुचारू रूप से कराई जा सकती हैं। तो आखिरकार RRB NTPC एग्जाम को लेकर के देरी क्यों हो रही है, तो ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है। और इसके संबंध में लगातार ट्वीट भी किए जा रहे हैं विभिन्न पत्रकारों के द्वारा, छात्रों के द्वारा जो है रेल मंत्रालय को, लेकिन न रेल मंत्रालय, न रेल मंत्री, न रेलवे बोर्ड के चेयरमैन इसके सामने कोई भी जवाब देने से भी कतरा रहे हैं। यानी ये परीक्षा अब आपकी 2021 में ही होने के चांसेस हैं। इस इस चीज़ को लिए आप लोग अपने कंठस्थ कर लीजिए कि 2020 में RRB NTPC या फिर आरआरसी ग्रुप डी की परीक्षाएं नहीं कराई जा सकती हैं और ना ही ऐसा सरकार की मंशा है। आगे बात करेंगे उत्तर प्रदेश पंचायत चुनाव। उत्तर प्रदेश पंचायत चुनाव जैसा कि आप लोग जानते हैं, पंचायत चुनाव को लेकर के अभी भी गांव में बात किया जाए तो गांव में चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं। उसके संबंध में आया महत्वपूर्ण चीज़ आज ये है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ले सकते हैं बहुत बड़ा फैसला। क्या खबरें हैं यहाँ से आप लोग देख सकते हैं।
कुछ जो बदलाव करने वाली है सरकार कि दो से अधिक बच्चे होने पर पंचायत चुनाव लड़ने पर लग सकती है रोक। तो ये जनसंख्या नियंत्रण को प्रोत्साहित करने की कवायद है सरकार की और सीएम योगी आदित्यनाथ लेंगे अंतिम फैसला। यहाँ बात यह भी है कि न्यूनतम शैक्षिक योग्यता पर भी विचार चल रही है, अभी तक विचार नहीं था इसके सामने उत्तर प्रदेश में। तो दो वर्षों तक की दो बच्चों तक की अनिवार्यता के साथ ही पंचायत पर जनप्रतिनिधियों के लिए न्यूनतम शैक्षिक योग्यता निर्धारित करने का भी सुझाव दिया गया है। कुछ राज्यों ने इसकी शुरुआत भी कर दी है, जैसा कि आप लोग पता होगा हरियाणा वगैरह में ये सब हैं। इस मुद्दे पर भाजपा और प्रदेश सरकार के स्तर पर विचार कर सकती है। अब इन सब चीज़ों को करने के लिए पंचायती राज एक्ट में भी करना होगा संशोधन, है ना। आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव की जो बात किया जाए नियत तिथि है वो जो है ख़त्म हो रहा है, जो कार्यकाल उनका तो 25 दिसंबर को ख़त्म हो रहा है, लेकिन ये पंचायत चुनाव अब कहीं न कहीं मार्च अप्रैल में जाते हुए दिख रहे हैं। लेकिन एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि कुछ बदलाव देखने को मिल सकते हैं निश्चित तौर पर। अगर ऐसा कुछ होता है तो एक एक कहा जाता है कि प्रशंसनीय कदम है, एक अच्छा कदम है सरकार की तरफ से, ऐसा होना भी चाहिए। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो प्रतियोगी छात्रों के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट थे मित्रों। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, है ना। और डेली करंट अफेयर आपको अगर सुनना है ऑडियो तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है Khabri ऐप का, वहाँ पर आप Rahul WiFi Study चैनल को फॉलो कीजिए और सुबह सात बजे डेली करंट अफेयर क्वेश्चन आपको वहाँ से प्रोवाइड कराए जाते हैं, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं, है ना। तो ठीक है, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।